ब्लाक प्रमुक पद के लिए समाजवादी पार्टी के प्रत्यासी रामबक्स रावत को सिधहुली में कड़ी मसकत के बाद पर्चा दाखिला करने में मिली सफलता हम आपको बताते चलें ब्लाक प्रमुक नामांकन को लेकर सिधहुली में समाजवादी पार्टी के प्रत्यासी का नामांकन ब्लाक परिसर में दो बार पर्चा छीनने की कोसिस किये जाने के बावजूद भी पर्चा दाखिला करने में सफलता मिली जनपत सीतापुर के 19 ब्लाकों में ब्लाक प्रमुक पत के लिए नामांकन प्रक्रिया हो रही थी इसी कड़ी में जनपत सीतापुर के विकास खंड सिधहुली में समाजवादी पार्टी के प्रत्यासी रामबक्स रावत पूरु सांसस सुसीला सरोज पूरु विधायक मनी इस रावत सहित सैकडो कारिकरताओं के साथ समाजवादी पार्टी कारेले से विकास खंड के लिए नामांकन करने पहुंचे थे अपने समर्थकों के साथ नामांकन करने जा रहे सपा प्रत्यासी को डाक बंगले के पास लगी बैरिकेटिंग के पास रोक लिया गया बड़ मसकत के बाद उन्हें नामांकन किसी को अंदर प्रवेश करने की अनुमती नहीं मिली काफी अर्चनों के बाद सपा उमीद्वार ने नामांकन करने के लिए बलाग परिसर में दाखिल हुए बलाग परिसर में पहले से मौजूद कुछ लोगों के द्वारा सपा उमीद्वार और रामबक्स रावत का पर्चा छीन कर फारने की कोशिस की गई प्रसासन ने फुर्ती दिखाते हुए उसे पकड़ लिया और सकुसल नामांकन करवाया वापस बैरी पेटिंग के निकट इंतजार कर रहे समाजवादी पार्टी करकर्टाओं के पास पहुंचाया इसने मेरा नामांकन पत्र छेनने की कोशिस की वह पकड़ा गया भाग गया पकड़ बचाया भी अजर प्रशासन की भूमिका आपको कर रही है निश्पक भूमिका आप पक्छी है करता हूं उन लोगों के बाधम से हमको पर दिखने ही पर्मान नमगन करें सपा दोरा आपको तिकट दिया गया है यह जी अब आप याई आप क्या नाम भी आप सोनु नाम है आप कहा से हैं जी मैं यहीं करवलिया से हैं जी जी तोड़ा इधर देखिए आपने किसी पार्टी इस है परचा बराया निजग्स निजली है पार्टी से कौन पार्टी से अब निजली तोड जान कि जो एक कि अब बद्दी बताइए गया है